देश के प्रधानमंत्री आज Uttarakhand की राजधानी देहरादून का दौरा करेंगे। इस यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री अठारह हजार करोड़ रुपए लागत की परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास करेंगे। पीएम मोदी दोपहर करीब बारह बजकर पच्चीस मिनट पर देहरादून के जॉली ग्रांट एयरपोर्ट पहुंचेंगे और हेलीकॉप्टर से बारह बजकर पचास मिनट पर परेड ग्राउंड पहुंच जाएंगे। वहीं दोपहर एक बजे विभिन्न परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास के साथ ही एक जनसभा को भी संबोधित कर सकते हैं। बता दें कि इस पूरे कार्यक्रम में सड़क के बुनियादी ढांचे में सुधार के लिए कई परियोजनाएं होंगी, जिससे यात्रा को सुगम और सुरक्षित बनाया जाए, जिससे इस क्षेत्र में पर्यटन और ज्यादा बढ़े। पीएम ग्यारह विकास परियोजनाओं की आधारशिला भी रखेंगे। इसमें दिल्ली देहरादून आर्थिक गलियारा शामिल है, जिसे लगभग आठ हजार तीन सौ करोड़ रुपए की लागत से बनाया जाएगा। दिल्ली देहरादून आर्थिक गलियारा दिल्ली से देहरादून के बीच यात्रा के समय को छह घंटे से घटाकर लगभग ढाई घंटे कर देगा। इसमें हरिद्वार, मुजफ्फरनगर, शामली, यमुनानगर, बागपत, मेरठ और बड़ौत से संपर्क के लिए सात प्रमुख इंटरचेंज होंगे। इसमें वन्यजीवों के लिए बिना रोक टोक आवागमन के लिए एशिया का सबसे बड़ा वन्यजीव एलिवेटेड गलियारा होगा। साथ ही देहरादून में दत्तकाली मंदिर के पास तीन सौ चालीस मीटर लंबी सुरंग वन्यजीवों पर होने वाले प्रभाव को कम करने में मदद करेगी। इसके अलावा गणेशपुर देहरादून खंड में वाहनों को जंगली जानवरों से टक्कर से बचने के लिए जानवरों के लिए कई रास्ते बनाए जाएंगे। दिल्ली देहरादून आर्थिक गलियारे में पाँच सौ मीटर के अंतराल पर वर्षा जल संचयन और चार सौ से ज्यादा पानी के रिचार्ज पॉइंट की व्यवस्था भी होगी। तो ये है वो प्रोजेक्ट जिसका शिलान्यास लोकार्पण आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे। आज Uttarakhand के दौरे पर देहरादून पहुंचेंगे। यहां पर तमाम परियोजनाओं का शिलान्यास का कार्यक्रम है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का। करीब साढ़े बारह बजे देहरादून पहुंच जाएंगे। एक जनसभा को भी संबोधित कर सकते हैं। हालांकि फिलहाल तो ये माना जा रहा है कि ये जो कार्यक्रम है वो सिर्फ औपचारिक तौर पर किया जा रहा है, लेकिन जिस तरह से अगर विशेषज्ञों की माने तो ये दौरा बेहद अहम है। दो हज़ार बाईस में विधानसभा चुनाव होने हैं Uttarakhand में और ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दूसरी बार हाल ही में दूसरी बार आ रहे हैं Uttarakhand और एक जनसभा को संबोधित कर सकते हैं। कहीं ना कहीं विपक्ष पर भी निशाना साध सकते हैं। इसके अलावा यहां पर लोगों से रूबरू होंगे, लोगों से बातचीत करेंगे और चुनावी हुंकार भरते हुए भी नजर आएंगे।